hello, Rajasthani Rekha ki Rasoi में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज मैं आपके साथ फिर से एक नई रेसिपी लेके आई हूँ। उम्मीद है आपको ये रेसिपी पसंद आएगी। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना और आप mere channel पर नए हो तो चैनल को subscribe करना, बेल आइकन भी दबा देना ताकि जब भी कोई नई वीडियो आए तो आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए। तो चलिए शुरू करते हैं।
ये मैंने 250 ग्राम चवले की फली ली है। ये एकदम कच्ची कच्ची फलियाँ हैं। अगर पकी हुई फलियाँ हैं तो आप इनके बीज निकाल के भी इन्हें काम में ले सकते हैं। अब हम इनके जो आगे और पीछे का जो पार्ट है वो हटा देंगे और इनको छोटा-छोटा काट लेंगे। इसी तरह हम सारी फलियाँ काट के तैयार कर लेंगे। ये देखिए, इसी तरह छोटा-छोटा काटना है। ज़्यादा बड़ी रहेगी तो फिर पकने में टाइम लगेगा। ये देखिए, मैंने सारी फली काट के तैयार कर ली है। अब हम इसकी ग्रेवी बनाने के लिए ये मैंने प्याज, लहसुन, अदरक और हरी मिर्च लिए। इनका हम एक पेस्ट बना के तैयार कर लेंगे। ये मैंने दो बड़े साइज़ के प्याज लिए। आपको जितनी ग्रेवी बनानी है आप उस हिसाब से प्याज कम ज़्यादा ले लीजिए। ये प्याज का पेस्ट बन के तैयार हो चुका है। प्याज के पेस्ट को हम एक कटोरी में निकालेंगे और फिर से उसी मिक्सी जार में हम दो बड़े साइज़ के टमाटर को पीस के इसका पेस्ट बना के तैयार कर लेंगे। ये देखिए, हमारे टमाटर भी पिस चुके हैं। इन्हें भी हम कटोरी में निकाल लेते हैं। अब हम एक कढ़ाई लेंगे, उसमें 2-3 टेबल स्पून तेल डालेंगे। अगर आप तेल कम खाते हैं तो आप तेल कम ले लीजिए। ये मैंने 2 टेबल स्पून तेल डाल दिए हैं और जब तेल गर्म हो जाए तो इसमें आधा छोटा चम्मच जीरा डाल देंगे। ये देखिए, जीरा अच्छे से चटक गया है। अब हमने जो प्याज, लहसुन, अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट बना के रखा था वो इसमें डाल देंगे। प्याज को हमें अच्छे से फ्राई करना है। ये देखिए, प्याज का हल्का सा कलर चेंज हो गया है। अभी इसे हमें थोड़ी देर और भूनना है। अब हमारी प्याज अच्छे से भुन चुकी है तो अब हम इसमें जो सूखे मसाले वो डाल देते हैं। ये आधा चम्मच इसमें हम हल्दी पाउडर डालेंगे। आधे चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा हम इसमें लाल मिर्च पाउडर डालेंगे और 1 चम्मच धनिया पाउडर। अगर आपको तीखा ज़्यादा पसंद है तो आप मिर्ची बढ़ा भी सकते हैं। मसालों को प्याज के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे और 2 मिनट के लिए लगातार चलाते हुए मसालों को भूनना है। ये देखिए, हमारे मसाले अच्छे से भुन चुके हैं। अब हम इसमें प्याज का पेस्ट डालेंगे।
इसे भी एक बार मिक्स कर लेंगे। अभी तक हमने सब्जी में नमक नहीं डाला है। टमाटर का पेस्ट डालने के बाद अब हम इसमें नमक डालेंगे। मैंने एक चम्मच नमक डाला है। अगर आप नमक कम ज़्यादा खाते हैं तो आप उस हिसाब से नमक कम ज़्यादा अपने हिसाब से ले लीजिए। इन सबको हम अच्छे से मिक्स करेंगे। अब हमें टमाटर के पेस्ट को अच्छे से भूनने जब तक कि इसमें सारा पानी सूख नहीं जाता। ये देखिए, सारा पानी सूख गया है। अब हमने जो फली काट के रखी थी वो इसमें डाल देंगे। फली को मसालों के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि जो भी मसाले हैं वो फली के अंदर तक चले जाए। दो मिनट तक हमें लगातार चलाते हुए इनको मिक्स करने हैं। अब हम इसमें आधा गिलास पानी डालेंगे और पानी में उबाल आने देंगे। ये देखिए हमारी सब्ज़ी कितनी अच्छी लग रही है। ये देखिए सब्ज़ी में उबाल आ गया है। तो हम इसमें थोड़ा सा पानी और डाल देंगे, पानी कम लग रहा है। अगर आपको इसकी ग्रेवी गाढ़ी रखनी है तो आप पानी कम डालिए। अब हम इसे ढक के दो तीन मिनट के लिए अच्छे से पकाएंगे। दो मिनट हो गए हैं और ये देखिए सब्जी अच्छे से पक चुकी है। इसमें ग्रेवी ना ही तो गाढ़ी है और ना ही पतली है। अब हम इसमें एक चम्मच गरम मसाला डालेंगे और आधा चम्मच हम इसमें अमचूर पाउडर डालेंगे। इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा और हल्का सा खट्टापन भी रहेगा। इससे सब्ज़ी खाने में अच्छी लगेगी। अगर आपको इसकी ग्रेवी पतली चाहिए तो आप थोड़ा पानी और डाल सकते हैं। दो मिनट के लिए इसे फिर से ढक के पकाएंगे। दो मिनट हो गए और ये देखिए हमारी सब्जी बनके तैयार हो चुकी है। सारे मसाले अच्छे से मिक्स हो गए हैं। अब हम इसमें ऊपर से कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे। धनिया को इसमें अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये हमारी सब्जी बनके तैयार हो चुकी है। अब हम इसे एक सर्विंग बाउल में निकाल लेते हैं। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना और आप mere channel पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना। बेल आइकन भी दबा देना ताकि जब भी कोई नई वीडियो आए तो आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ।